कुछ दिन पहले Watsapp ने जो है हम लोगों का दिल तोड़ दिया था, ऐसे बोल के कि आपकी सारी डिटेल, फ़ोन की सारी इन्फॉर्मेशन मेरे पास रहेगी। मतलब आप जब भी किसी को पेमेंट करेंगे या आपका कोई ओटीपी आएगा तो सारा मतलब जो है कि वो मेरे पास आपका जो डाटा वो सेव रहेगा और उसे हम फेसबुक के साथ शेयर करें, कर भी सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमारा जो है वो काफ़ी मतलब भरोसा करने का लायक नहीं रहा Watsapp. तो दोस्तों आज जो है आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा कि sandes app के बारे में बताऊंगा। इस Watsapp की ही तरह ही है और ये एक गवर्नमेंट ऐप है, ठीक है दोस्तों, जो सरकारी मतलब ऑफिसर लोग होते हैं उसे इस ऐप को पहले यूज़ करते थे, बट अब जो है एक अपडेट आया कि आम आदमी भी इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकता है। और एक ख़ास बात यह है दोस्तों कि ये एप्लीकेशन जो है आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस एप्ली इस वीडियो में मैं आपको तीन स्टेप बताऊंगा। तीन स्टेप में मैं इस सारे प्रोसेस को आपको कंप्लीट करके बता दूंगा। और कैसे, पहला स्टेप नंबर वन कि आप कैसे इस sandes app को डाउनलोड करेंगे। स्टेप नंबर टू, sandes app को कैसे हम रजिस्टर करेंगे। स्टेप नंबर थ्री, sandes app को हम कैसे यूज़ करते हैं और कैसे चलाते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में यही आपको मैं बताने वाला हूँ। मेरा नाम है लव सिंह और समीर सिंह, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Kaise Sikhub एस एस। चलिए दोस्तों आज की आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है sandes application को कैसे डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे और उसको कैसे यूज़ करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टेप नंबर वन दोस्तों, स्टेप नंबर वन, तो दोस्तों स्टेप नंबर वन में हम सीखेंगे किस प्रकार से हम sandes app को डाउनलोड करना है। तो sandes app को डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे लिखना है संदेश पोर्टल। जैसे आप संदेश पोर्टल लिख के यहाँ पे टाइप करेंगे, सर्च करेंगे, तो देखिए दोस्तों यहाँ से आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल कर, करते समय देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक यहाँ पे जो है संदेश आइकन का जो है रेड कलर का आपको यहाँ पे सिंबल भी दिख रहा होगा ऊपर में, और यहाँ पे लिखा हुआ है Sandesh portal government install message system government. तो आपको देखिए इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस तरह का ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है इन्होंने मैक के लिए भी इसको अवेलेबल कर रखा है। तो आप जो है एप्पल वगैरह से I S O I S O भी आई I S O में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। I S O में भी यूज़ करने के लिए आपको सिंपली नीचे पे क्लिक करना होगा और एंड्रॉयड के लिए आपको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको एंड्रॉयड के नीचे आपको देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा डाउनलोड, इस वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको ऑप्शन परमिशन मांगा जाएगा, तो आपको सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद ये अट्ठाईस पॉइंट ट्वेंटी थ्री एम बी की ये एप्लीकेशन है। तो आपको देखिए यहाँ पे ये डाउनलोड हो रही है, कुछ ही सेकेंड में ये डाउनलोड हो जाएगी, ठीक। तो फ्रेंड ये ऑलरेडी कंप्लीट डाउनलोड हो गया है। सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों स्टेप नंबर टू में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद सिंपली उस एप्लीकेशन को आपको क्लिक करना है। जैसे कि ये डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद ये कुछ टाइम लेगा, उसके बाद ये अपने आपके फ़ोन में जो है इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आपका सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले देखिए ये एप्लीकेशन जो है इस तरह से इंस्टॉल हो गया है। अब यहाँ पे ओपन का ऑप्शन यहाँ पे आपको मांगा जा रहा है, तो चलिए मैं डन कर देता हूँ क्लिक। डन पे क्लिक करने के बाद आपको बैक आ जाना है और उसके आपको अपने फ़ोन में देखिए यहाँ पे जी I am S का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे कुछ आपसे परमिशन मांगा जा रहा है, तो आप इसको जो है ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से देखिए ये सर, सरकार का ऐप है, ये जो है गवर्नमेंट का ऐप है, तो इसलिए इसमें जो है बहुत मतलब आपका जो परमिशन मांग रहा है तो आपको परमिशन दे देना है, कोई आपको घबराने वाली इसमें कोई बात नहीं है। सिंपली आपको अलाउ पे क्लिक करना है, सारे परमिशन को अलाउ कर देना है। सारे परमिशन को अलाउ करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे इस तरह का ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप दोस्तों जो है अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से भी आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों इंटर योर मोबाइल नंबर पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है, या आप ईमेल से लॉगिन करना चाहते हैं तो आप ईमेल आईडी भी यहाँ पे दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको ओटीपी डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपना नाम डाल सकते हैं। नाम डालने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद देखिए आप यहाँ पे दोस्तों मेल हैं या फीमेल हैं, आपको यहाँ से चूज़ करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे अपना एक पिक भी लगा सकते हैं। जिस तरह Watsapp में यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करते हैं उसी तरह से यहाँ से आप जो है यहाँ पे इमेज को अपलोड कर सकते हैं, या आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। स्किप करने के बाद आपको यहाँ पे आप अपना लोकेशन भी यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। जिस तरह Watsapp पे आप लोकेशन को शेयर करते हैं उसी तरह से आप यहाँ पे अपना लोकेशन को भी शेयर कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपका लोकेशन कोई और देखे तो आप यहाँ पे अपना लोकेशन, लोकेशन पे क्लिक करके आप यहाँ पे अलाउ लोकेशन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे लोकेशन आपका ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा और ये आपका लोकेशन सेव हो जाएगी। या फिर आप इसको लोकेशन को आप हाइड ही रखना चाहते हैं तो सिंपली आप स्किप पे क्लिक करेंगे।
ये देखिए कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको ब्लू वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे ब्लू वाले आइकन पे क्लिक करेंगे ये आपसे परमिशन मांग रहा है कि जो भी आ, मतलब आपके कॉन्टैक्ट में वो आ, ये एप्लीकेशन को चला रहे हैं उसको ये डिटेक्ट कर लेगा। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद ओके पे आपको क्लिक करना है। देखिए इस तरह से दोस्तों जैसे आप कंप्लीट करेंगे इस तरह से आपका जो है sandes app ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन आएगा। नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है welcome to Sandesh the government install message, मतलब ये आपको बोल रहा है कि आप जो इसको इंस्टॉल किया आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों यहाँ से आपको आपको चार पाँच चार सेटिंग यहाँ पे शो होगा। पहला में आप देखिए चैट्स लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ से आप ग्रुप भी बना सकते हैं। कॉन्टैक्ट में आप देख सकते हैं कि ये कौन आपका कॉन्टैक्ट यहाँ पे शो होगा। और सेटिंग्स में आप इस पर यहाँ पे बैक बैकअप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लॉग लॉग इन लॉग आउट कर सकते हैं। तो सिंपली मैं जो है यहाँ पे यहाँ पे सिंपली आपको ये एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यदि प्लस ऑफ आइकन पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे जो भी मेरे कॉन्टैक्ट में है वो अभी तक इस एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर रहे, नहीं तो यहाँ पे शो करता, ठीक है। सिंपली आप इस पर क्लिक करके यहाँ से प्लस वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे, जिस तरह से आप फेसबुक में यहाँ से कॉन्टैक्ट को भी देख सकते हैं, ऑडियो भेज सकते हैं, फ़ोटो वगैरह को, गैलरी, फाइल। तो यहाँ पे देखिए फाइल का भी ऑप्शन है दोस्तों। तो यहाँ से आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ फाइल से भी आप इसका डाटा वगैरह या लिंक वगैरह को आप शेयर कर सकते हैं। प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप गैलरी पे क्लिक करेंगे। गैलरी पे क्लिक करने के बाद बहुत सारे यहाँ पे इमेजेस आ जाएंगे। तो सिंपली आप उसको यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह Watsapp में आप वीडियो कॉल, ऑडियो कॉल करते हैं, यहाँ पे आपको वीडियो कॉल और ऑडियो कॉल सारा प्रोसेस आपको यहाँ पे मिल जाएगा।